नमस्कार, Nagpur हलचल में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
महाराष्ट्र में भाजपा ने मंगलवार को महाविकास आघाड़ी सरकार को बड़ा झटका दिया। महाराष्ट्र विधान परिषद की दो सीट Nagpur, अकोला, वाशिम, बुल्ढाना विधान परिषद निर्वाचन क्षेत्र में भाजपा उम्मीदवारों ने बड़े अंतर से जीत हासिल कर ली है। राज्य में 10 दिसंबर को कुल छह सीटों के लिए चुनाव हुए थे, जिनमें से चार सीटों पर निर्विरोध चुनाव हुआ था। अब छह सीटों में से चार भाजपा के खाते में आ गई है। मुंबई की दो सीटों पर हुए चुनाव में शिवसेना के सुनील शिंदे और भाजपा के राजहंस सिंह ने एक एक सीट पर निर्विरोध जीत हासिल की। कोल्हापुर से कांग्रेस उम्मीदवार सतेज पाटिल और नंदुरबार धुले से भाजपा उम्मीदवार अमरीश पटेल निर्विरोध चुने गए हैं। Nagpur में भाजपा के वरिष्ठ नेता और प्रदेश के पूर्व मंत्री चंद्रशेखर बावनकुले ने जीत दर्ज की है। एमवीए के समर्थित निर्दलीय उम्मीदवार मंगेश देशमुख को केवल एक सौ छियासी वोट ही मिल सके। Nagpur में महाविकास आघाड़ी के 16 सदस्यों ने बीजेपी के पक्ष में क्रॉस वोटिंग की। महाविकास आघाड़ी के पास 202 वोट थे। बीजेपी नेता चंद्रशेखर बावनकुले ने अपनी जीत पर कहा कि प्रदेश कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले को जिम्मेदारी लेते हुए इस्तीफा दे देना चाहिए। अकोला सीट पर बीजेपी के वसंत खंडेलवाल ने 110 मतों से शिवसेना के गोपीकिशन बजोरिया को हराया है। महाराष्ट्र विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि भाजपा ने आघाड़ी के इस मिथक को तोड़ दिया है कि तीनों दल मिलकर राज्य में सभी चुनाव जीत सकते हैं। इस जीत पर उन्होंने कहा, मुझे यह बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि महाराष्ट्र एमएलसी चुनाव में बीजेपी ने छह में से चार सीटें जीती है। मैं मोदी जी, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और गृह मंत्री अमित शाह को धन्यवाद देना चाहता हूं। भले ही तीन राजनीतिक दल एक साथ आ जाए, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि जीत उन्हीं की होगी। फडणवीस ने कहा कि दो दिन तक वे खरीद फरोख्त में लिप्त रहे, फिर भी वो अपनी पार्टी को साथ नहीं रख सके। यह सही मायने में कांग्रेस नेताओं की हार है। कांग्रेस नेता निरंकुश तरीके से व्यवहार कर रहे हैं। फडणवीस ने चुनाव नतीजों को लेकर ट्वीट कर भाजपा पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं की सराहना करते हुए कहा कि यह जीत काफी खास है। ये एक एक कार्यकर्ता की कड़ी मेहनत का परिणाम है। Nagpur और अकोला की जीत के साथ एक बार फिर महाराष्ट्र भाजपा ने अपनी ताकत साबित की है।
आचार्य श्री पुलक सागर महाराज जी का 27वां दीक्षा महोत्सव संपूर्ण भारतवर्ष में पुलक मंच परिवार की शाखाओं द्वारा गुरु गुणगान महोत्सव के रूप में मनाया गया। इस अवसर पर Nagpur पुलक मंच परिवार द्वारा श्री चंद्रप्रभु दिगंबर जैन मंदिर में सुबह भगवान 1008 शांतिनाथ की शांति धारा करने का सौभाग्य प्रभाकर मानेकर, राजकुमार जैन, रजनीश जैन परिवार को मिला। साथ ही इन परिवार में सभी ने सौधर्म इंद्र बनकर जिनेन्द्र भगवान का विधान किया। यह विधान आचार्य पुलक सागर महाराज जी द्वारा लिखा गया है। इसी के साथ श्री चंद्रप्रभु दिगंबर जैन मंदिर के अध्यक्ष पवन कुमार जैन, महामंत्री जय मामू कोषाध्यक्ष चंद्र कुमार चौधरी, दिनेश जैन, विजय जैन का सत्कार हुआ। पुलक मंच परिवार के राष्ट्रीय कोषाध्यक्ष मनोज बंड एवं नरेश मचाले, प्रशांत कहाते, महात्मे, राजेंद्र जैन, रमेश उदापुरकर, राजकुमार जैन, सौरभ जैन मंच पर विराजमान थे। विद्यासागर महिला मंडल की उपाध्यक्ष सुधा चौधरी का स्वागत नीलम जैन ने किया। कार्यक्रम का संचालन डॉक्टर ऋचा राजकुमार जैन, राष्ट्रीय कार्याध्यक्ष पुलक मंच परिवार द्वारा किया गया। इस कार्यक्रम को सफल बनाने में नीलम जैन, रेशमा जैन, दीपा जैन, सरला जैन, सुकीर्ति जैन, चंदा जैन, सुधा चौधरी आदि पदाधिकारियों का भरपूर सहयोग मिला। रोकड़े ज्वेलर्स Nagpur शहर और विदर्भ में आभूषण निर्माण के क्षेत्र में एक अग्रणी और प्रतिष्ठित नाम है। आभूषणों की अद्वितीय शुद्धता, अविश्वसनीय शिल्प कौशल, पारंपरिक और आधुनिक के संयोजन वाले नवीन आभूषण, ग्राहकों की संतुष्टि को हमेशा पहली प्राथमिकता आदि कारणों से रोकड़े ज्वेलर्स Nagpur और विदर्भ निवासियों की पहली पसंद है। ग्राहकों के बीच बिना शर्त प्यार के कारण ही रोकड़े ज्वेलर्स को Nagpur का गहना की उपाधि दी गई है और यही वजह है कि रोकड़े ज्वेलर्स ज्वेलरी मैन्युफैक्चरिंग के क्षेत्र में एक बड़ा और जाना माना ब्रांड बन गया है। कंगन और मंगलसूत्र उत्सव के अवसर पर 10 दिसंबर से रोकड़े ज्वेलर्स के लक्ष्मीनगर, महल, इतवारी और एयरपोर्ट के चार शोरूम में ग्राहकों की खास भीड़ देखी गई। उन्हें अद्वितीय आभूषणों में सबसे शानदार संग्रह का अनुभव प्राप्त हुआ। यह कंगन और मंगलसूत्र 10 दिसंबर से शुरू होकर 25 दिसंबर 2021 तक चलेगा। महोत्सव के दौरान रोकड़े ज्वेलर्स अपने ग्राहकों के लिए विशेष गोल्ड, सिल्वर और डायमंड ज्वेलरी के कंगन और मंगलसूत्र पेश करेगी। इस दौरान डायमंड ज्वेलरी डिजाइन की बनवाई पर 25% की छूट है। 10 ग्राम से अधिक सुवर्ण मंगलसूत्र और सुवर्ण कंगन के आभूषणों की खरीदारी पर आपको आकर्षक सोने का सिक्का भी मुफ्त में मिलेगा।
पृथक विदर्भ मांग को लेकर लंबे अरसे से विदर्भवादियों का आंदोलन चल रहा है। इसी पार्श्वभूमि पर अब कुल मिलाकर 18 मिनट की लघु फिल्म का निर्माण किया गया है। मैं हूं विदर्भ आत्मकथा विदर्भ की शीर्षक से बनाई गई विशेष फिल्म का प्रसारण VKB NEWS चैनल के माध्यम से यूट्यूब पर किया गया। इस फिल्म में जहां दुर्लभ ग्रंथों में विदर्भ के उल्लेख के साथ प्राचीन सभ्यता, संस्कृति एवं सर्वधर्म समभाव को दर्शाया गया, वहीं अठारह सौ अट्ठासी में पृथक विदर्भ राज्य की सिफारिश भी की गई थी। कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशनों में पारित प्रस्ताव के अलावा 1 मई 1960 के महाराष्ट्र राज्य का गठन होने तक की दास्तां फिल्म में बयां की गई है। जिन नेताओं ने पृथक विदर्भ आंदोलन में अपनी आवाज बुलंद की, उनकी एक झलक भी फिल्म में दिखाई गई है। विदर्भ की विशेषताओं से ओतप्रोत गीत में tiger capital, orange city, zero mile, dragon palace, Deekshabhoomi, Tajbagh, Tekdi, Adasa, Ambhora, Mahurzari, Shegaon, Chikhaldara, Melghat, Pench, Tadoba, Sitabuldi Kila, Pavnar, Marbat, Badgya आदि को भी समाविष्ट किया गया है। फिल्म में गीत का गायन एम ए कादर तथा जीनत कादर द्वारा किया गया है। स्थानीय यूनिवर्सल मल्टीपर्पज सोसाइटी एवं फिक्र फाउंडेशन द्वारा संचालित मिशन यूएमएस इंडिया पढ़े हम पढ़ाए हम परियोजना को social track change maker award से सम्मानित किया गया। Nagpur फर्स्ट द्वारा आयोजित आठवें वार्षिक ग्लोबल Nagpur समिट 2021 में इस पुरस्कार का वितरण किया गया। यह सम्मान संस्था के अध्यक्ष मोहम्मद रियाज काजी ने Nagpur फर्स्ट के डायरेक्टर, सोशल ट्रैक प्रमुख एवं यशोदा संस्था के अध्यक्ष तनवीर मिर्जा, आईआईएम के director doctor Bhimraya Maitri, Priyadarshini group के director doctor Vivek Nanoti, Prayas Sevankur director doctor Avinash Savji, Crowdera USA के सीईओ प्रशांत मिश्रा एवं डालमिया भारत फाउंडेशन सीएसआर के प्रमुख प्रशांत भोमिनवार ने आईसीआईसीआई फाउंडेशन प्रमुख सुष्मिता चक्रवर्ती के हाथों स्वीकार किया। मिशन यूएमएस इंडिया पढ़े हम पढ़ाए हम परियोजना के माध्यम से झोपड़पट्टी स्थानांतरित कामगार एवं रास्ते पर रहने वाले वंचित बच्चों को शिक्षित कर मुख्यधारा में लाने का प्रयास किया जा रहा है। इस परियोजना के माध्यम से बच्चों को शिक्षित कर कौशल विकास के माध्यम से आत्मनिर्भर बनाने के लिए प्रयास लगातार जारी है। परिणामतः बच्चों में विकसित शैक्षणिक एवं सामाजिक परिवर्तन को देखा जा सकता है। बच्चों की शिक्षा के प्रति बढ़ती रुचि सराहनीय है।
Association for research and training in basic science education, Nagpur महानगर पालिका और प्रसार भारती, भारत सरकार के संयुक्त तत्वाधान में होने वाले अपूर्व विज्ञान मेला के लिए दो दिवसीय छात्र प्रशिक्षण कार्यक्रम का उद्घाटन राष्ट्रभाषा भवन परिसर में हुआ। कार्यक्रम की अध्यक्षता मनपा के मेला समन्वयक राजेंद्र पुसेकर ने की। पुसेकर ने कहा कि अपूर्व विज्ञान मेला के माध्यम से मनपा शालाओं के विद्यार्थियों की प्रतिभा सामने आती है। वैसे भी कोरोना महामारी के कारण गत वर्ष शालाओं में विद्यार्थी उपस्थित नहीं हो पाए। विज्ञान मेला भी ऑनलाइन ही हुआ। इस बार स्थिति लगभग अनुकूल है। विभिन्न प्रयोगों को लेकर बच्चों में उत्साह है। 15 दिसंबर से आयोजित इस विज्ञान मेले में विज्ञान के 100 से अधिक प्रयोगों को मनपा शालाओं के 200 चयनित विद्यार्थी प्रदर्शित करेंगे। उन्हें मनपा शालाओं की विज्ञान शिक्षिकाएं प्रशिक्षण दे रही है। इन शिक्षिकाओं में ज्योति मेडपिलवार, नीता गडेकर, पुष्पलता गावंडे, नीलिमा अढ़ाऊ, दीप्ति बिष्ट, वंदना चौहान, मनीषा मोगलेवार, सुनीता झरबड़े आदि का समावेश है। संचालन और आभार प्रदर्शन मनीषा मोगलेवार ने किया। इस वर्ष विज्ञान की कई शाखाओं के प्रयोग कार्यशाला में शामिल किए गए हैं। मनपा छात्रों में इस प्रशिक्षण को लेकर काफी उत्साह है। विदर्भ हिंदी साहित्य सम्मेलन के उपक्रम साहित्यिक के अंतर्गत लघुकथा सम्मेलन का सफल आयोजन किया गया। सम्मेलन की अध्यक्षता विवेक असरानी ने की। संचालन संयोजक आदेश जैन ने किया। कार्यक्रम के प्रास्ताविक में सह संयोजिका हेमलता मानवी ने अपने विचार व्यक्त करते हुए कहा कि लघुकथा छोटी होने के साथ साथ दिल से जुड़ने वाली होनी चाहिए। सम्मेलन में रमेश मौंदेकर ने समाज का आईना, रूबी दास ने टहनी, मीरा जोगलेकर ने समिधा, आदेश जैन ने चिंता, विवेक असरानी ने सेल्फी, हेमलता मिश्र मानवी ने कसूर किसका, समीर पठान ने आप बीती लघुकथा प्रस्तुति की। सम्मेलन में विजय मिश्रा, अरविंद बेगड़े आदि की विशेष उपस्थिति रही। लैंगिक भेदभाव को मिटाने के लिए समाज में स्वस्थ मन स्थिति का निर्माण करना जरूरी है। यह विचार महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने व्यक्त किए। प्रोफेसर शुक्ल विश्वविद्यालय के स्त्री अध्ययन विभाग एवं लैंगिक उत्पीड़न के विरुद्ध समिति के संयुक्त तत्वाधान में कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न के प्रति जागरूकता, वर्तमान परिदृश्य विषय पर आयोजित राष्ट्रीय कार्यशाला में अध्यक्ष के रूप में संबोधित कर रहे थे। हाल ही में आयोजित इस कार्यशाला में मुख्य अतिथि के रूप में बाबा साहब भीमराव अंबेडकर सामाजिक विश्वविद्यालय महू की कुलपति प्रोफेसर आशा शुक्ला एवं विशिष्ट वक्ता के रूप में टाटा समाज विज्ञान संस्थान की पूर्वी प्राचार्य प्रोफेसर विभूति पटेल, मुंबई विश्वविद्यालय के प्रोफेसर नमिता निम्बलकर, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की पूर्व प्रोफेसर डॉक्टर आभा त्रिवेदी, महात्मा गांधी आयुर्विज्ञान संस्थान सेवाग्राम की डॉक्टर सुधा जैन ने ऑनलाइन माध्यम से अपने विचार व्यक्त किए। कार्यक्रम का स्वागत वक्तव्य स्त्री अध्ययन विभाग की अध्यक्षा डॉक्टर सुप्रिया पाठक ने दिया। उन्होंने कार्यशाला के आयोजन की आवश्यकता और आज के संदर्भ में इसकी महत्ता पर विस्तार से अपने विचार रखे। संचालन सह आचार्य डॉक्टर आशा मिश्रा ने किया तथा सहायक आचार्य डॉक्टर आर पुष्पा नामदेव ने धन्यवाद ज्ञापित किया। Nagpur जिले के कुही पांचगांव निवासी 80 वर्षीय वृद्धा इंदिराबाई हटवार को कैंसर की बीमारी ने जकड़ लिया है। ऐसे भयावह रोग की शिकार होने के बाद भी उनके पांचों पुत्रों ने उसे घर से बेदखल कर मरने के लिए छोड़ दिया है। ऐसे में इंदिराबाई की बेटी के पुत्र यानी नाती रमेश वाटकर ने उनकी दुर्दशा देख उन्हें Nagpur लाया और एक निजी अस्पताल में भर्ती किया है। बेटों द्वारा अपनी जन्मदात्री मां को ही कैंसर से ग्रस्त होने के बाद घर से बेदखल करने और उसे घोर पीड़ा में मरने के लिए छोड़ देने के कारण दुर्दशाग्रस्त वृद्ध नानी के साथ हो रहे घोर अन्याय के खिलाफ आवाज बुलंद करते हुए रमेश ने एक पत्रकार वार्ता आयोजित की और उसमें इस हृदय विदारक घटना की जानकारी दी। पत्र परिषद में राजेश बावनकुले, वृद्ध इंदिराबाई का नाती रमेश वाटकर, धनंजय इंगोले, चंद्रकांत बावनकुले, लक्ष्मण वैरागड़े और विनोद सिंगुमारे मौजूद थे। उन्होंने बताया कि इंदिराबाई को कर्करोग हुआ है और वे भीषण दुर्दशा में हैं और मौत के साथ संघर्ष कर रही है। अपनी संपत्ति पांच बेटों के नाम पर किए जाने के बाद बेटों ने उन्हें निराधार छोड़ रखा है। इतना ही नहीं, उनका देखभाल करने से भी इनकार कर दिया है। सन टू ह्यूमन फाउंडेशन परिवार Nagpur के तत्वाधान में शहरवासियों के लिए शहर में पुनः एक बार चार शिविरों का आयोजन सेजवानी इंदौर के परम आलय जी के सतत सानिध्य में किया जा रहा है। 17 से 19 दिसंबर तक भारत माता गार्डन, आंबेडकर चौक तथा गांधीबाग गार्डन, गांधीबाग में इस शिविर का आयोजन किया जा रहा है। वहीं 24 से 26 दिसंबर तक गोदरेज आनंदम सोसाइटी, गणेशपेठ और धांतोली गार्डन में भी शिविर आयोजित किया जा रहा है। सन टू ह्यूमन फाउंडेशन परिवार Nagpur के प्रचार प्रमुख गोपी किशन वर्मा ने बताया कि ज्ञान और विज्ञान के सदुपयोग से हमारे शरीर, मन और चेतना को शक्तिशाली बनाने की एक जीवन शैली है, जहां सही आहार, सही व्यायाम, सही ध्यान का सिर्फ प्रवचन ही नहीं दिया जाएगा, बल्कि इसका प्रयोग भी कराया जाएगा। आपका जीवन कैसे सुंदर हो सकता है, आप दवाओं से कैसे मुक्त रह सकते हैं, आपके अपने परिवार से कैसे सुंदर समन्वय और रिश्ते बन सकते हैं, अपनी ऊर्जा को किस दिशा में इस्तेमाल करें, आपका मस्तिष्क कैसे ऊर्जावान और शक्तिशाली बन सकता है, जीवन से जुड़ी सच्चाई से अवगत कराने व आपके प्रश्नों का समाधान पाने एक नए यह दृष्टिकोण वाला शिविर आयोजित किया जा रहा है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की संकल्पना से काशी विश्वनाथ मंदिर कॉरिडोर के लोकार्पण के अवसर पर भारतीय जनता पार्टी आध्यात्मिक आघाड़ी द्वारा शहर के चारों कोनों में जलाभिषेक कर प्रधानमंत्री द्वारा लोकार्पण सभा में उपस्थिति दर्ज की गई। शहर के कल्याणेश्वर मंदिर महाल, मानकापुर प्राचीन शिव मंदिर, शंकर हनुमान मंदिर पारडी, गजानन धाम करुणेश्वर मंदिर सहकार नगर, प्राचीन शिव मंदिर बेलीशॉप मोतीबाग में प्रदेश महामंत्री चंद्रशेखर बावनकुले, शहर अध्यक्ष विधायक प्रवीण दटके, विधायक मोहन मते, विकास कुंभारे, पूर्व विधायक सुधाकर देशमुख, सुधाकर कोहले, डॉक्टर मिलिंद माने, महापौर दयाशंकर तिवारी ने प्रमुखता से उपस्थिति दर्ज की। पूर्व Nagpur भाजपा द्वारा पारडी हनुमान मंदिर परिसर में स्थापित शिव मंदिर में जलाभिषेक किया गया। कार्यक्रम में लगे डिजिटल स्क्रीन के द्वारा लाइव प्रसारण पर दिव्य काशी भव्य काशी के लोकार्पण कार्यक्रम में उपस्थित भक्तगण हर्षोल्लास के साथ हर हर महादेव जयघोष कर रहे थे। आध्यात्मिक आघाड़ी पूर्व Nagpur के अध्यक्ष चंद्रिका प्रसाद पांडे ने सभी का रामनामी दुपट्टा पहनाकर स्वागत किया और काशी विश्वनाथ के महिमा के बारे में सभी उपस्थितों को संबोधित किया। महमूदा शिक्षण एवं महिला ग्रामीण विकास बहुउद्देशीय संस्था Nagpur के अंतर्गत Central India Group of Institution Lonara में तमिलनाडु के कन्नूर में हेलीकॉप्टर हादसे में शहीदों को श्रद्धांजलि दी गई। इस क्रैश में देश के पहले सीडीएस जनरल बिपिन रावत, उनकी पत्नी मधुलिका रावत और 11 सैन्य कर्मियों का निधन हुआ। इन शूरवीरों को पूर्व कैबिनेट मंत्री doctor Anis Ahmad, Central India Law College के निदेशक डॉक्टर एस एम राजन तथा डीडीयूजीकेवाई के निदेशक तुषार मेश्राम ने श्रद्धांजलि दी। डॉक्टर अनीस अहमद ने शोक सभा को संबोधित करते हुए बताया कि जनरल बिपिन रावत एक जिम्मेदार सैन्य प्रमुख, कर्तव्यपरायण अधिकारी और कुशल नेतृत्व करता रहे, जिन्होंने अपनी काबिलियत और लगातार मेहनत के बल पर थल सेनाध्यक्ष बने। उसके बाद देश के पहले चीफ और डिफेंस स्टाफ बनकर तीनों सशस्त्र सेनाओं के बीच बेहतरीन समन्वय कराया। इस हादसे में भारत ने अपने वीर सुपुत्रों को खोया है। ये देश के लिए अपूरणीय क्षति है जो कभी भी भर नहीं सकती। तुषार मेश्राम ने सभी वीरों के निधन पर शोक जताते हुए कहा कि जनरल बिपिन रावत विभूति पुरुष की तरह जाने जाएंगे। इस कार्यक्रम में प्रोफेसर सागर ठाकरे, प्राचार्य Central India College of Pharmacy doctor Ravi Kalsait आदि मान्यवर उपस्थित थे। नगर सेवक व संजय गांधी निराधार अनुदान योजना कमेटी मध्य Nagpur के अध्यक्ष जुल्फिकार अहमद भुट्टो ने गत दिनों जाने माने लेखक व साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त मास्टर वकील नजीब की प्रकाशित पुस्तक मेरी बस्ती मेरे लोग के विमोचन के अवसर पर उनका शॉल, श्रीफल, पुष्पमाला से सत्कार किया। उनके द्वारा लिखी गई अनेक पुस्तकों द्वारा दिए गए संदेशों की काफी सराहना की। इस अवसर पर डॉक्टर अजहर हयात, मौलाना दानिश हसन कुम्मी, अब्दुल लतीफ सेठ, मौलाना गुलाम हसनैन, शमीम भादा, सिराज अहमद, इरफान कमर, एडवोकेट नौशाद अली हैदरी, अकरम अंसारी, मास्टर मोहम्मद गौस, मास्टर मोहम्मद कलीम, हाजी मोहम्मद इद्रिस, शमीम एजाज आदि मान्यवर मौजूद थे।
प्रसिद्ध बाल रोग विशेषज्ञ और कार्यकारी निदेशक Commonwealth Association of Health and Disability UK doctor Uday Bodhankar को मुख्य अतिथि lieutenant general doctor Madhuri Kanitkar की उपस्थिति में आयोजित British Association of Physician of Indian Origin के अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन के औपचारिक उद्घाटन के अवसर पर कॉमहार्ट यूके का लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड देकर सम्मानित किया गया। ये प्रतिष्ठित पुरस्कार प्राप्त करने वाले वे पहले एशियाई हैं, जिन्हें विशेष रूप से विकलांग लोगों के कल्याण के लिए उनके उत्कृष्ट योगदान और अनुकरणीय समर्पित स्वास्थ्य देखभाल के लिए यूके के सर्वोच्च प्रतिष्ठित लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। सीएफ की मुख्य संरक्षक इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ है। डॉक्टर उदय बोधनकर को 2018 से कॉमहार्ट यूके के कार्यकारी निदेशक के रूप में चुना गया है। Commonwealth Association for Health and Disability एक अखिल राष्ट्रमंडल एनजीओ है, जो कॉमनवेल्थ फाउंडेशन लंदन द्वारा समर्थित है। WHO के साथ एक आधिकारिक संबंध है। कई तकनीकी क्षेत्रों में दीर्घकालिक साझेदार है, विशेष रूप से मानसिक स्वास्थ्य, विकलांगता निवारण, मातृ एवं शिशु स्वास्थ्य और प्रजनन स्वास्थ्य के क्षेत्र में समन्वय रहा है। ये दुनिया भर के तिरपन राष्ट्रमंडल देशों में से स्वास्थ्य विकास, तकनीकी कौशल के आदान प्रदान और अंतर्देशीय प्रशिक्षण और स्वास्थ्य शिक्षा को बढ़ावा देने में सक्रिय रूप से शामिल है। श्रमण संघी उपाध्याय प्रवर वाणीभूषण परम पूज्य प्रवीण ऋषि जी महाराज का मानना है कि कोई भी धर्म किसी व्यक्ति से दुश्मनी करना नहीं सिखाता, बल्कि उसे प्रेम, संयम, सदाचार सिखाता है। ये बात उन्होंने सकल जैन समाज के राष्ट्रीय अध्यक्ष विजय दर्डा से चर्चा के दौरान कही। विजय दर्डा के साथ सकल जैन समाज सदस्य भी उपस्थित थे। प्रवीण ऋषि जी महाराज ने चर्चा के दौरान कहा, भगवान ऋषभ देव जी और भगवान महावीर के बारे में जानकारी दी। आज की समस्या के संदर्भ में समाधान भगवान महावीर ने दिया। आज की जो भी व्यवस्था है वो भगवान महावीर की दी हुई है। ये पूछे जाने पर कि आज की स्थिति में क्या साधु संतों की व्यवस्था में कुछ बदलाव की जरूरत है, प्रवीण ऋषि जी महाराज ने कहा कि परिवर्तन के साथ चलने की मानसिकता हर आध्यात्मिक पुरुष में होनी चाहिए। नदी जैसे अपना पात्र बदलती है, वैसे संत भी अपना पात्र बदलता है, लेकिन लक्ष्य कभी नहीं बदलता। ये पूछे जाने पर कि जैनिज्म जमीन के नीचे की चीजें खाने के खिलाफ क्यों है, उन्होंने कहा कि जमीन के अंदर उत्पन्न होने वाले खाद्य पदार्थों में नकारात्मक ऊर्जा होती है, अतः हमारे समाज में इन्हें खाने पर प्रतिबंध है। भारतीय स्वतंत्रता के अमृत महोत्सवी वर्षगांठ के अवसर पर Nagpur शहर में एक अभिनव प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। महापौर दयाशंकर तिवारी की संकल्पना के साथ Nagpur शहर की 75 दीवारों को स्वतंत्रता के अमृत महोत्सव के रंगों में रंगने की प्रतियोगिता शीघ्र ही मनपा द्वारा आयोजित की जाएगी। इस प्रतियोगिता के आयोजन को लेकर मंगलवार को मनपा मुख्यालय के महापौर समकक्ष में बैठक हुई। बैठक में महापौर दयाशंकर तिवारी, अपर आयुक्त दीपक कुमार मीणा, उपायुक्त मिलिंद मेश्राम, शिक्षा अधिकारी प्रीति मिश्री कोटकर, सहायक शिक्षा अधिकारी राजेंद्र सुके, Nagpur जिला कला शिक्षक संघ के अध्यक्ष नरेंद्र बरई, कोषाध्यक्ष शेखर बानसकर, प्रबंध निदेशक स्वप्निल मोहता आदि उपस्थित थे।
भारतीय स्वतंत्रता का पचहत्तरवां अमृत महोत्सव Nagpur शहर में विभिन्न संकल्पनाओं के साथ मनाया जा रहा है। महापौर दयाशंकर तिवारी की नवीन अवधारणा के माध्यम से भारतीय स्वतंत्रता के अमृत महोत्सव के वर्ष को Nagpur के लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण संदेश बनाने का प्रयास चल रहा है। प्रतियोगिता का आयोजन Nagpur शहर में विभिन्न सरकारी कार्यालयों, सरकारी अस्पतालों, नगर पालिका स्वास्थ्य केंद्रों, कॉलेजों, धार्मिक स्थलों, हवाई अड्डों के साथ साथ अन्य संस्थानों की पचहत्तर दीवारों को महापौर की अवधारणा के तहत रंग दिया जाएगा। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे की 106 रेल इंजन में रियल टाइम इंफॉर्मेशन सिस्टम यानी आरटीईएस डिवाइस लगाए गए हैं। चरणबद्ध तरीके से सभी इंजनों में इस प्रणाली को स्थापित किए जाने की योजना बनाई जा चुकी है। स्टेशन से छूटने के बाद ट्रेन किस पल कहां पहुंची है, अब इस बारे में सटीक जानकारी ट्रेनों के इंजनों में लगे रियल टाइम इंफॉर्मेशन सिस्टम की मदद से रेल अधिकारियों और कर्मचारियों को उपलब्ध होगी। इसके लिए भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन द्वारा सैटेलाइट आधारित डिवाइस रेल इंजनों में लगाई गई है, जो कि ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम के आधार पर ट्रेनों की गति पढ़कर अपडेट जारी करती है। सैटेलाइट के जरिए ट्रेनों की ट्रैकिंग के लिए इंजनों में फिट डिवाइस द्वारा ट्रेनों की एक एक पल की लोकेशन सिस्टम में अपने आप फीड हो जाती है। इससे न सिर्फ रेल इंजनों की वास्तविक स्थिति की जानकारी प्राप्त होती है, बल्कि यात्रियों को भी इस सुविधा का लाभ ट्रेनों के लोकेशन की जानकारी के रूप में आसानी से मिलेगा। पूर्व में ट्रेनों की लोकेशन की जानकारी स्टेशन से स्टेशन के आधार पर मिलती थी, बीच की लोकेशन औसत चाल के हिसाब से गणना के आधार पर अपडेट की जाती थी, लेकिन अब इसका सटीक विश्लेषण मुमकिन होगा। Nagpur के रोसेटा इलीट क्लब में लेडीज क्लब का उद्घाटन समारोह आयोजित किया गया था। समारोह के अध्यक्ष जसवंत सिंह परमार थे। मोटिवेशनल वक्ता व मुख्य अतिथि के रूप में अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त लेखक व समाजसेवी शरद बागड़ी उपस्थित थे। महेश पात्रीकर, संस्थापक नेशनल वेब मीडिया, विजेता तिवारी, रश्मि तिरपुड़े, सोनाली अरोरा, राहुल कुंभलकर, मनीष कुमार रोहनकर मुख्य रूप से उपस्थित थे। शरद बागड़ी के हाथों दीप प्रज्वलन कर कार्यक्रम की शुरुआत हुई। जसवंत सिंह परमार व सोनिया परमार ने शॉल श्रीफल से मुख्य अतिथि शरद बागड़ी का सत्कार किया। शरद बागड़ी ने अपने संबोधन में महिलाओं को अपनी शक्ति की पहचान कर उसका अपने परिवार, समाज में सकारात्मक उपयोग करने की प्रेरणा दी। लेडीज क्लब का मुख्य उद्देश्य महिला सशक्तिकरण, सामाजिक कार्य, महिलाओं के उत्थान के लिए कार्य करना है। इस आशय के विचार लेडीज क्लब संस्थापक सोनिया परमार ने व्यक्त किए। समारोह में विविध खेलों का भी आयोजन किया गया था। साथ ही फिल्मी गीतों पर डांस और गायन का लुत्फ भी सभी सदस्यों ने उठाया, जिसमें क्लब के सभी सदस्यों को अपनी प्रतिभा दिखाने का मौका मिला। आखिर में सभी सदस्यों ने गरबा का लुत्फ उठाया। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी है।
इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है।
तो Nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।